हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए एसएससी जीडी 1 दिसंबर फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो गया है। उम्मीद करते हैं फर्स्ट शिफ्ट में जिनका भी आज एग्जाम था सभी का एग्जाम अच्छा गया होगा। फर्स्ट दिसंबर फ़र्स्ट शिफ्ट में जो जितने भी रियल क्वेश्चन आज पूछे गए थे सभी क्वेश्चन करने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और साथ में दोस्तों क्वेश्चन लगातार रिपीट हो रहे हैं जीडी एग्जाम में, तो जिनका भी आगे एग्जाम है एनालिसिस पूरा रोजाना देखा कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गए हैं। देखिए एक क्वेश्चन आप आपसे नृत्य से पूछा गया था कि जो लाहो है ना, ये किस राज्य का एक लोक नृत्य है। लाहो से क्वेश्चन पूछा गया था कि लाहो जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है, तो ये आपका मेघालय राज्य का लोक नृत्य है। नेक्स्ट एक आया था करंट अफेयर से कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में पहले आपको मालूम होगा साढ़े सात लाख रुपए पुरस्कार के रूप में राशि दी जाती थी, अब इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, तो अब इसे बढ़ाकर 25 लाख रुपए कर दिया गया है। तिगुनी जो है ना इसे कर दिया गया है बढ़ाकर पहले से। 2020 में हुआ था ये, और उस समय जो खेल मंत्री थे ना किरेन रिजिजू, इनके द्वारा ये किया गया था। और वर्तमान में आपको मालूम होगा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। एक क्वेश्चन आया था दिल्ली सल्तनत से कि दिल्ली सल्तनत में जीते हुए प्रांतों को क्या कहा जाता था। दिल्ली सल्तनत में जीते हुए प्रांतों को इक्तेदार बोला जाता था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था पाकिस्तान में रेलवे लाइन बिछाने के लिए हड़प्पा सभ्यता से कौन सा सामान ले जाया गया था। देखिए हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कृष्णा की सहायक नदी कौन सी है, ये आपसे पूछा गया था। देखिए बात करें कृष्णा नदी की तो ये महाराष्ट्र राज्य में बहती है। वहीं दोस्तों इसका जो उद्गम स्थल है ना वो पश्चिमी घाट श्रृंखला महाबलेश्वरम महाराष्ट्र से है। इसकी कुल लंबाई की बात करें तो 1400 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। और जो आज पूछा गया था सहायक नदियां कृष्णा की कौन कौन सी हैं, तो भीमा, तुंगभद्रा, गोदावरी, कावेरी, ये चारों जो प्रमुख नदियां हैं ना ये कृष्णा की सहायक नदी है। इनमें से आज जो भी आपके ऑप्शन में था वो आपको आंसर करना था। एक पूछा गया था नीलगिरी पर्वत की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है। नीलगिरी पर्वत की सर्वोच्च ऊंची चोटी पूछा गया था तो डोडा बेटा जो है ना ये नीलगिरी पर्वत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है और ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसकी कुल ऊंचाई है दो हज़ार छह मीटर। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था, सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? सेबी का मुख्यालय पूछा गया था। सेबी का मुख्यालय ये आपका मुंबई शहर में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, बेबी बॉय में कौन सी हड्डी नहीं होती? इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। जिन भी साथियों का फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम था, बताइए क्वेश्चन यही था क्या? और दोस्तों इसका क्वेश्चन का आंसर अगर आपको मालूम है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, जिसका विवाह ना हुआ हो उसके लिए एकल शब्द आपसे पूछा गया था। देखिए, जिसका विवाह न हुआ हो उसको अपरिणित कहा जाता है। एक क्वेश्चन था, सुधा किसका पर्यायवाच्य होता है? सुधा जो है ना, ये अमृत, अमीय, पीयूष, सुरभोग, शशिरस, सोम, अमी, इस प्रकार से ये जितने भी आप देख रहे हैं ना, ये दोस्तों सुधा जो है ना इनका ही पर्यायवाच्य है। इनमें से जो भी ऑप्शन में था वो आपको आंसर करना था। अगर अमृत का पूछा था तो सुधा हो जाएगा। अब देखिए दोनों में से किसका पूछा था बताइएगा, जिनका भी एग्जाम हुआ है। एक आया था तत्कालीन का शुद्ध वर्तनी। तत्कालीन यहाँ पे जो मैंने लिखा है ना, ये शुद्ध रूप में ही लिखा है। एक पूछा था सम्मुख का विलोम शब्द बताइए। सम्मुख का आया था तो विमुख और नेपथ्य, ये दोनों ही सही आंसर हैं। इनमें से जो भी दोनों में से ऑप्शन में था वो आपको आंसर करना था। एक पूछा था जो दिया ना जा सके उसके लिए एकल शब्द बताइए। उसके लिए एकल शब्द हो जाएगा अदेय। जो दिया ना जा सके उसे अदेय कहा जाता है। एक आया था अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो ये मिताली राज हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन था वन्य जीव संरक्षण अधिनियम से कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? भारत में वन्य जीवों की सुरक्षा और संरक्षण के लिए वर्ष 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। एक आया था चंद्रमा का पर्यायवाच्य, ये छह से सात बार इस एग्जाम में अभी तक रिपीट हो चुका है। चांद, हिमांशु, इंदु, सुधांशु, विधु, तारापति, चंद्र, शशि, कलाधर, ये सभी क्या हैं? चंद्रमा के पर्यायवाच्य हैं। एक क्वेश्चन था, शिक्षक पर्व जो है वो किस मंत्रालय के द्वारा मनाया जाता है? शिक्षक पर्व जो है ना, ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा ही मनाया जाता है। एक क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि World Games Athlete of the Year पुरस्कार 2019 खिताब जो है ना, ये किसने जीता? World Games Athlete of the Year का पुरस्कार जो है 2019 में, इसका खिताब दोस्तों रानी रामपाल ने जीता। इनका संबंध हॉकी खेल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, ऑपरेशन थंडर 2020 किससे संबंधित है? वन्य जीवों के अवैध व्यापार के खिलाफ समन्वित रुख से जो है ना ऑपरेशन थंडर 2020 संबंधित है। एक क्वेश्चन एग्जाम में था कि माउंट मकालू पर्वत किस श्रेणी में आता है? माउंट मकालू पर्वत जो है ये हिमालय श्रेणी में आता है। मकालू पर्वत दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वतों में से एक है, जिसकी कुल हाइट है आठ मीटर। ये नेपाल, तिब्बत, चीन की सीमा पर हिमालय पर्वत श्रेणी में स्थित है। एक क्वेश्चन था, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है? तो भूपेश बघेल हैं और राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। एक क्वेश्चन पूछा गया था आज, वैशाख नंदन का पर्यायवाची शब्द बताइए। खर, रासब, गधा, खोता, ग्रधब, ये सभी क्या हैं? इसके पर्यायवाची हैं। एक पूछा था, एक दंत किसे कहा जाता है? एक दंत जो है ना, भगवान गणेश जी को कहा जाता है। एक प्रश्न पूछा गया था, अनुच्छेद 214 जो है ये किससे संबंधित है? तो देखिए अनुच्छेद 214 ये प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, इससे आर्टिकल 214 संबंधित होता है। एक प्रश्न था कि उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का अर्थ बताइए। उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का अर्थ होगा अनहोनी हो जाना या असंभव काम करना, दोनों ही सही हैं। एक आया था रामायण का नेपाली में अनुवाद किस कवि के द्वारा किया गया था? रामायण का नेपाली में अनुवाद भानुभक्त आचार्य कवि के द्वारा किया गया था और इस रामायण का नाम भानुभक्त रामायण है। एक आया था इनमें से कौन सा फूल रात में खिलता है? ब्रह्मा कमल का फूल जो है ना ये रात में खिलता है। एक आया था इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने पर सरकार कितने रुपए की छूट का प्रावधान देगी, इससे संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था। एक सन्यासी का शुद्ध वर्तनी ये तीन बार रिपीट हो चुका है। यहाँ पे जो सन्यासी लिखा हुआ है ये बिल्कुल शुद्ध रूप में लिखा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए सभी क्वेश्चन रियल थे जो मैंने आपको करवाए हैं। कुछ और क्वेश्चन अगर बाकी हैं और अगर आपका एग्जाम था फर्स्ट शिफ्ट में और आपको याद हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा अपने क्वेश्चन, और साथ में पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर कीजिएगा। धन्यवाद।